नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है श्रीकान बुलॉग पर और मैं आया हूँ आज सत्रेंगा पिक्निक स्पॉट और एक बार फिर मेरे शैयत हैं लगन डादा, पिषले बार वाले और ये हैं सत्रेंगा शे और ये हमें तमूरे की तान पर एक खुबशूरत सा 36 गढ़ी में कुछ सुनाएंगे तो चलिए हम वह सुनेंगे और दादा जी यहां हमेशा से बैठते रहे हैं और इसके मादे से इनकी रोजी रोटी भी जुड़ी हुई है जो आता है शुनता है अच्छा लगता है कुछ दे जाता है कोई नहीं दे जाते कोई बात नहीं पर दादा जी है कि यहां अपनी रोजी रोटी के लिए बैठे ही है तो चलिए हम शुनेंगे दादा जी से एक छोटा शक गाना स की बात मीड़ए क्या है कि बात मा जी रोटा के लाँ को चाम तो दो आसे एक छिए कलोगता है क्या है सकतlined झाल वावा जार में आप सुरी खन्यवा इमका मोलारी कर दो तॉलॉद दो कर दो किन्योंस रखिटा है कर दो कि दो कर दो कर दो कर दो कि दो गराई वो प्रेब्ण कर्ली का र anks aur आучी का डेब्ण कर्ण बात सुना कर्ली कर्दक्ट बढखी बढखी बआखी बढखी रिला पुटरा बेवाने कारू ठारा बेड़न वोगा कर दो लोगा कर दो दो झा ताने मता भूटिया दे बेका आागा दो सगजानी इल्गया स्वामाधी जरावे तारामा जानी ससुगादी मावा जानी के पनी गामी रे घोड़ा जाने रे या सवारी मावा जानी के पनी गामी रे घोड़ा जाने रे या सवारी जिरी जैसा ना खार जूर जैसा ना फ्रेर काव जैसा ना महीं बहा तैसा ने रे घोड़ी जैसा ना खार जाने रे तैसा ना बहा जाने रे या सवारी तो दादा जी ने हमें एक बेहज सुंदर सा 36 गढ़ी में गाना सुनाया उन्होंने सुरस्चती मात्ता की आराधना की इस गाने में आपको कैशा लगा होगा कमेंट करके जरूर बताएगा अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर सब्क्राइब कर लिजिए बेल झाल झाल झाल